और अब बात गोल्डन बॉय neeraj chopra की। भारत के star javelin thrower neeraj chopra ने पेरिस ओलंपिक में अपने अभियान की शानदार शुरुआत की है। नीरज ग्रुप बी के क्वालिफिकेशन में सबसे पहले थ्रो करने आए और उन्होंने अपना इस सत्र का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए पहले ही प्रयास में नवासी दशमलव तीन चार मीटर का थ्रो किया, जो चौरासी मीटर के क्वालिफिकेशन मार्क से काफी आगे था। नीरज ने अपने स्वर्ण पदक के बचाव की बेहतरीन शुरुआत की है और उनसे फाइनल में भी इसी तरह के प्रदर्शन की उम्मीद रहेगी। वहीं एक अन्य भारतीय javelin थ्रोअर किशोर जैना ने क्वालिफिकेशन में अस्सी दशमलव सात तीन का स्कोर किया और वे फाइनल में जगह बनाने से चूक गए। अब सभी भारतीयों की नजर आठ अगस्त को देर रात होने वाले फाइनल पर लगी होंगी, जब neeraj chopra एक बार फिर भारत की ओर से स्वर्ण पदक के लिए दावेदारी पेश करते नजर आएंगे। तो पेरिस ओलंपिक में javelin थ्रो के क्वालिफिकेशन इवेंट में neeraj chopra का सीजन बेस्ट प्रदर्शन देखने को मिला। नीरज ने पहले ही थ्रो में नवासी दशमलव तीन चार मीटर का मार्क हासिल करते हुए अपनी मौजूदगी का एहसास करा दिया। पेश है हमारे संवाददाता मुकेश शुक्ला की ये रिपोर्ट।
पेरिस ओलंपिक में नीरज का जादू फिर से चला। क्वालिफिकेशन में नीरज ने अपने पहले ही थ्रो में नवासी पॉइंट तीन मीटर का थ्रो करके सभी को भौचक्का कर दिया। नीरज ने एक ही थ्रो में जिस तरह से क्वालिफाई किया जैसा वो टोक्यो में करके आए थे, अगर उनका यह प्रदर्शन फाइनल में भी चला तो निश्चित तौर पर भारत की उम्मीदों पे वो खरा उतरेंगे। देश को नीरज से पहले ही काफी उम्मीदें हैं और आज जब वो क्वालिफिकेशन में प्रैक्टिस कर रहे थे तभी से वो बिल्कुल कूल एंड कंपोज दिख रहे थे। और अपने पहले थ्रो में नीरज ने डिसाइड कर रखा था कि बिल्कुल क्वालिफिकेशन का चौरासी मीटर का जो मार्क है, बेंचमार्क है, उसको क्रॉस करना है, लेकिन नीरज उस बेंचमार्क से कहीं आगे पहुंचे। अगर इसी तरह का नीरज ने अपना फॉर्म बरकरार रखा तो उम्मीद है कि फाइनल में वो नब्बे का बेंचमार्क भी क्रॉस कर देंगे। Cameraman Senthil, Mukesh Shukla, D D news, Paris.